अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक और शेयर करना और हाँ, comment कर ज़रूर बताना। और ऐसी ही नई नई लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। ड्रामा की स्टार्टिंग में हम देखते हैं सर्वे को, जो स्कूल का बहुत फेमस और हैंडसम लड़का है। उससे मिलने के लिए गर्ल्स को लाइन में लगना पड़ता है और बात करने के लिए रेयर चीज देनी पड़ती है। फिर एक शो चल रहा था जिसमें सबसे हॉट लड़के का टाइटल मिलना था। वो सर्वे को वहाँ जबरदस्ती लाते हैं तो उसकी शर्ट के बटन खुल गए थे, जिसे देख तो मानो गर्ल्स का दिल बाहर ही आ गया था। और फिर उसे ही हॉट लड़के का टाइटल मिलता है। इधर चेरी अपने प्रोफेसर से माफी मांग रही थी क्योंकि उसने मिड टर्म एग्जाम नहीं दिए थे और कहती है मुझे अपेंडिक्स हो गया था। प्रोफेसर कहती है अपेंडिक्स, वो भी लेफ्ट साइड में? मुझे पता है तुम फैशन क्लास लेने गई थी, तुम्हारे चेरी चेरी ब्रांड के प्रोडक्ट अच्छे हैं। चेरी कहती है तो आप भी मेरी कस्टमर हैं, अगर आप मेरे मार्क्स बढ़ाएंगी तो मैं आपको अपना लेटेस्ट हैंड पर्स गिफ्ट दूंगी। प्रोफेसर कहती है तुम मुझे रिश्वत दे रही हो, तुम्हें हॉन्सल पीपल पे डॉक्यूमेंट्री शूट करनी होगी, तभी मैं तुम्हें अच्छे मार्क्स दूंगी। तो वो स्ट्रेस कम करने के लिए मेकअप करने लगती है। इनफैक्ट चेरी के डैड पॉलिटिशियन है और वो उन्हीं के फोर्स करने पे ये पॉलिटिकल साइंस पढ़ रही थी। उसके मॉम डैड कहते हैं तुम अपना फैशन डिजाइनर बनने का सपना पूरा कर सकती हो। वो ये सुन खुशी के मारे उन्हें गले लगा लेती है। मॉम डैड कहते हैं पर एक कंडीशन पर, पहले तुम्हें पॉलिटिकल साइंस से ग्रेजुएट करना पड़ेगा, वो भी बिना किसी सब्जेक्ट में फेल हुए, तभी फैशन डिजाइनर बन पाओगी। और चेरी को ना चाहते हुए भी हाँ करनी पड़ती है और वो स्ट्रेस से मेकअप स्टार्ट कर देती है। फिर वो अपनी फ्रेंड को अपना दुखड़ा सुना रही थी। फ्रेंड कहती है क्या कहा होंजल, फिर तो सर्वे ही तुम्हारी हेल्प कर सकता है, तुम उसकी हेल्प ले लेना, क्या पता इस बीच प्यार हो जाए। चेरी कहती है मुझे ये स्टूपिड लव पसंद नहीं, मैं एक ऐसी सिंगल लेडी हूँ जिसे पाने के लिए लड़के तरसते हैं। वैसे भी मैं हेल्प के लिए लड़कों पे भरोसा नहीं करती, मैं तुम्हारी तरह लड़कों के पीछे पागल थोड़ी ना हूँ। फ्रेंड कहती है मेरा मतलब सर्वे होंजल से है। वो कहती है वो कहाँ मिलेगा। फिर वो सर्वे से मिलने जाती है, पर उससे मिलने के लिए तो गर्ल्स की लंबी सी लाइन लगी थी। लाइन में वेट करते करते वो सो गई थी, तो सर्वे के फ्रेंड उसे उठाते हैं। उसका 299 नंबर था, तो वो कहती है 299, क्या मैं किसी डॉक्टर से मिलने वाली हूँ? सर्वे के फ्रेंड्स कहते हैं वो आजकल काफी भीड़ होने लगी है ना, इसलिए तुम्हारा नंबर कल इवनिंग में आएगा, वीआईपी रूम में जाना। वो कहती है वीआईपी कौन है ये सर्वे? उसके फ्रेंड्स कहते हैं अच्छा होगा सर्वे से मिलने के लिए तुम कुछ रेयर चीज ले जाओ। वो कहती है स्टॉप, उस लड़की की प्रॉब्लम क्या है? रेयर चीज की डेफिनेशन क्या है? जैसे चिड़िया का घोंसला चिड़िया के सलाइवा से बना हो, या बरमूडा ट्रायंगल का मच्छर, फ्राइड डॉल्फिन की स्किन कैसी रहेगी, या स्लॉथ के हेयर का बैग। वो पूछते हैं और क्या? चेरी कहती है पाइथन स्किन, तो वो वो भी लिख लेते हैं। फिर वो रेक्स से खुद को सर्वे से मिलवाने को कहती है क्योंकि वो उसका फ्रेंड है।
पर रेक्स मना कर देता है। रेक्स जब सर्वे के साथ जॉगिंग कर रहा था तो कहता है, तू गर्लफ्रेंड क्यों नहीं बना लेता, तभी ये गर्ल्स तेरा पीछे छोड़ेंगी। सर्वे कहता है, मैं रिलेशन में नहीं रह सकता क्योंकि मेरी कुछ ड्यूटीज हैं, चल मैं आगे जाता हूँ, तू इन गर्ल्स को डिस्ट्रैक्ट कर लेना। पर रेक्स कुछ करने के बजाय चुप खड़ा रहता है। इधर चेरी सोच रही होती है कि मैं उसे क्या रेयर चीज दूंगी, ये फ्रांस का डायमंड नेकलेस, पर दुनिया में ऑलरेडी इसके जैसे पांच हैं, ये एमुलेट कैसा रहेगा, ये तो एक ही होगा। या अपनी चेरी चेरी ब्रांड का लिमिटेड एडिशन दूं, ये निक्कर कैसा रहेगा, क्या उसे ये पसंद आएगा, क्या पता वो भी चेरी चेरी का कस्टमर निकले। सर्वे को उसके अंकल एक बॉक्स देते हैं क्योंकि वो हॉन्सल का प्रिंस है। वो कहता है, मैं इसे नहीं रख सकता, इसकी वजह से बहुत सारे लोगों की जान गई है। पर अंकल के कहने पे वो बॉक्स को टेम्परेरी अपने पास रखने के लिए हाँ कर देता है। फिलहाल हमें ये नहीं पता चलता कि बॉक्स के अंदर क्या है। फिर सर्वे अपने फ्रेंड्स को कहता है, मैं तुम्हें गर्ल्स को पटाने का तरीका बताऊंगा, पर बदले में चेरी नाम की लड़की की सारी इन्फॉर्मेशन पता करो। नेक्स्ट डे चेरी को पता चलता है कि उसका नंबर सबसे लास्ट में है। वहाँ उसे डायना मिलती है जो सर्वे को अपना बॉयफ्रेंड बनाने को कह रही थी। चेरी कहती है, ये थोड़ा अजीब नहीं है, तुम गर्ल हो, नॉर्मली बॉयज गर्ल्स को प्रपोज करते हैं। डायना कहती है, फिर क्या हुआ, वैसे भी आजकल अच्छे लड़के ढूंढना मुश्किल हो गया है। फिर चेरी का नंबर आने वाला था, उससे पहले डायना सर्वे को अपना बॉयफ्रेंड बनने के लिए कह रही थी, पर वो उसे साफ मना कर देता है। तो डायना पॉट गिरा के रोती हुई चली जाती है। चेरी हाथ वाथ जोड़ के अंदर आती है, पर इतना आलीशान रूम देख हैरान थी। सर्वे अचानक से आता है और उसके शर्ट के बटन खुले थे, तो वो हैरानी से उसे देखने लगती है और फिर कहती है, मुझे तुमसे हेल्प चाहिए। सर्वे कहता है, मुझे पता है तुमने एग्जाम नहीं दिया, इसलिए प्रोफेसर ने तुम्हें हॉन्जल पे डॉक्यूमेंट्री बनाने को कहा है ना चेरी, और तुम्हें पॉलिटिकल साइंस अपने पॉलिटिशियन फादर के फोर्स पे करनी पड़ रही है क्योंकि तुम्हें फैशन डिजाइनर बनना है। वो कहती है, तुम स्टॉकर हो, तुम्हें मेरे बारे में इतना कुछ कैसे पता? वो पास आता है तो वो कहती है, यहीं रुक जाओ, मुझे पता है मैं ब्यूटीफुल हूँ, पर तुम मेरा फायदा नहीं उठा सकते। वो कहता है, तुम जंगली हो, मुझे पॉलिटिकल साइंस के हर स्टूडेंट के बारे में पता है। चेरी कहती है, ये है फ्रांस का डायमंड नेकलेस। वो मना कर जाने को कहता है तो कहती है, मैं नहीं जाऊंगी, ये है एमुलेट लिमिटेड एडिशन, एकदम रेयर चीज। वो फिर मना करता है तो वो कहती है, तुम रेयर चीजों के पीछे पागल हो क्या? वो कहता है, तुम भी कुछ अच्छी नहीं हो, पहले एग्जाम स्किप करती हो और फिर फेल होने के डर से मुझसे हेल्प मांग रही हो। वो कहती है, हाँ ये सच है, पर तुम तो मटेरियलिस्टिक हो, ये लो लिमिटेड एडिशन निक्कर, इसे स्पेशली मैंने अपने हाथों से बनाया है। वो खुश होकर कहता है, तुम्हें ये कैसे मिली? ये तो स्मोक बैट के हेयर की है, एकदम रेयर लिमिटेड एडिशन। वो कहती है, सच में? ये फैब्रिक तो मेरे डैडी ने मुझे दिया था। वो कहता है, ओके तो मैं तुम्हें डेट करने के लिए रेडी हूँ। वो कहती है, ओ मुझे तुम्हें डेट नहीं करना। सभी कहता है, तो क्या चाहिए? अच्छा तुम मेरे साथ सोना चाहती हो ना? वो कहती है, रुको तुम पागल हो। सभी कहता है, मैं तो मजाक कर रहा था, और ये निक्कर स्मोक बैट के हेयर की नहीं है, बताओ मैं तुम्हारी कैसे हेल्प करूं? वो कहती है, तुम्हें बस मुझे हॉन्सल की इन्फॉर्मेशन देनी है और डॉक्यूमेंट्री शूट करवानी है। वो कहता है, अगर तुम मेरे रूम की क्लीनिंग करोगी तो मैं इस बारे में सोच सकता हूँ।
तो वो जल्दी जल्दी से क्लीनिंग स्टार्ट कर देती है और कहती है तो करोगे मेरी हेल्प? वो कहता है, नहीं, पहले तुम्हें मेरी गर्लफ्रेंड बनना होगा। वो कहती है, गर्लफ्रेंड? नो वे, मुझ जैसी प्रिटी गर्ल हमेशा सिंगल लेडी रहती है। वो कहता है, सारी गर्ल्स मुझे बॉयफ्रेंड बनाने के लिए मेरे पीछे पड़ी रहती हैं, जो मुझे पसंद नहीं। पर चेरी उसे मना कर जाने लगती है। वो उसे खींचता है तो गलती से उन दोनों का किस हो जाता है। वो कहता है, तुमने मेरी किस चुरा ली? पर चेरी गुस्से से उसके हेडशॉट मारती है और बेचारे सर्वे का कुछ ये हाल। जब वो बाहर आकर ब्लड देखती है तो कहती है, ये मेरा ब्लड तो नहीं है, कहीं वो पागल मेरे हेडशॉट से मर तो नहीं गया, मैं मर्डरर बन गई हूँ। और भागकर अंदर आती है। अंदर तो सर्वे का फ्रेंड ब्रायन भी उसके साथ था, जो कहता है, बता किसने तेरी ये हालत की है, मैं उसे जिंदा काट दूंगा। वो कहता है, इस जंगली ने। तो ब्रायन उसके पास आता है और पूछता है, किसने किसको किस किया? चेरी कहती है, इस पागल ने मुझे किस किया। पर सर्वे कहता है, इस जंगली ने मुझे किस किया, मेरे सर पे मार के मेरी नोज से ब्लड भी निकाल दिया। वो कहती है, अच्छा मैं लड़की हूँ, मेरे लिप्स के साथ गलत हुआ था। ब्रायन पूछता है, क्या तू उसकी हेल्प करेगा? सर्वे कहता है, पहले तो मैंने हेल्प करने की सोची थी, पर अब मेरा मन बदल गया। वो कहती है, जेंटलमैन अपनी बात से नहीं मुकरते। वो कहता है, ठीक है, पर मेरी एक शर्त है, तुम्हें तब तक मेरी बात माननी होगी जब तक तुम्हारा काम पूरा नहीं होता। अगर नहीं मानोगी वरना हेल्प नहीं करूंगा। ब्रायन कहता है, हाँ तुम्हें अपने भले के लिए तो बात माननी ही पड़ेगी। वो मेकअप स्टार्ट कर देती है। दोनों हैरानी से देख रहे थे तो वो रुक के कहती है, ठीक है, पर अगर तुमने तब भी हेल्प नहीं की तो फिर से हेडशॉट मारूंगी। जब ब्रायन उसे हेलो करने लगता है तो सर्वे उसे हटा के कहता है, इससे हैंडशेक करने की जरूरत नहीं। ब्रायन के जाते ही सर्वे चेरी से लिफ्ट मांगता है और उसी के घर पे चलने को कहता है और उसे भी ना चाहते हुए उसे ले जाना पड़ता है। सर्वे चेरी के मॉम डैड को हाय हेलो करता है। मॉम उसके सर पे लगी चोट के बारे में पूछती है तो चेरी कहती है, उसके सिर पे अचानक से चोट लग गई, इसे भी पता नहीं चला कैसे लगी। मॉम डैड आपको नींद आ रही होगी है ना? मॉम कहती है, मुझे नहीं आ रही नींद। वो कहती है, देखा मॉम डैड को नींद आ रही है तो तुम वापस जाओ, गुड नाइट। वो हॉन्सल ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग बैठ के कहता है, मैं आपसे आपकी बेटी का हाथ मांगने आया हूँ ताकि डेट कर सकूं। सब हैरान थे। वो कहती है, तुम पागल हो, मेरे डैडी के हाथ तो तुम्हारा मर्डर भी हो सकता है। डैडी कहते हैं, तुम करना क्या चाहते हो? चेरी मेकअप स्टार्ट कर देती है। वो कहता है, मैं शादी करके आपकी बेटी का पूरा ध्यान रखूंगा और साथ में बेबी का भी। और सब हैरान। चेरी कहती है, स्टॉप, मॉम डैड वैसा नहीं है जैसा आप समझ रहे हो, मैंने एग्जाम मिस किया था इसलिए डॉक्यूमेंट्री के लिए इसकी हेल्प मांगी, I am sorry. Dad उस पर गुस्सा होते हैं। इनफैक्ट सर्वे ने ये सब झूठ कहा था ताकि चेरी सच कबूल कर ले। तो मॉम डैड सर्वे को चेरी का स्टडी में ध्यान रखने को कहते हैं। वो कहती है, no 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 no, I hate you. Next scene में गर्ल्स की भीड़ लगी होती है क्योंकि सर्वे ने अब लाइन लगाने से मना कर दिया था और वो सबको आकर बताता है, मैंने अपनी हार्ट और बॉडी एक लड़की को दे दी है और वो है चेरी। वो छुपती है और सबसे मना करती है, पर वो उसका हाथ पकड़ उसे वहाँ से ले जाता है। वो कहती है, धीरे चलो। वो कहता है, पहले मेरा हाथ छोड़ो। वो कहती है, तुम पागल हो गए क्या? तुमने मेरा हाथ पकड़ा, मैंने कब पकड़ लिया? वो उसे क्लोज कर कहता है, अब से तुम मेरी स्लेव हो, समझी? आज टू थर्टी पे मेरे रूम में आना, पाँच बजे रनिंग करेंगे और छह बजे मेरे लिए डिनर बनाना और क्लीनिंग भी। वो कहती है, वेट, मैं तुम्हारी स्लेव नहीं हूँ, मैं नहीं करने वाली। वो कहता है, ठीक है तो मैं भी तुम्हारी हेल्प नहीं करूंगा। वो रो के कहती है, मुझे तुम्हारी जरूरत है, प्लीज मेरी हेल्प करो। वो कहता है, ऐसा लग रहा है जैसे लव कन्फेस कर रही हो। चेरी कहती है, क्या बक रहे हो, और चली जाती है। पर कोई उसकी वीडियो बना लेता है। जब वो एक मिनट लेट थी तो वो गुस्सा करता है और कहता है, तुम मेकअप कर रही थी ना? वो कहती है, आगे से लेट नहीं होंगी, सॉरी। नोट्स देख। वो कहती है, अच्छा हुआ मैंने तुम्हारी हेल्प मांगी। और उसे क्लोज दे कहती है, क्या कर रहे हो? वो कहता है, हॉन्सल पीपल के जैसे तुम्हारी आईज में देख तुम्हारे साथ अपना फ्यूचर देख रहा हूँ। वो पूछती है, क्या देखा मेरी आईज में? वो कहता है, मैंने देखा बिना मेकअप के तुम अगली लगती हो। वो कहती है, मैं बिना मेकअप के भी प्रिटी लगती हूँ। फिर वो उसे हॉन्सल पीपल की इंफॉर्मेशन देता है। उसके पास हॉन्सल के ऑर्नामेंट्स देख वो हैरान थी और कहती है, इसमें हॉन्सल के Prince के बारे में क्यों कुछ नहीं लिखा? वो कहता है, क्योंकि हॉन्सल का क्राउन Prince खो गया। वो कहती है, लॉस्ट Prince कितना क्यूट है। जब वो जॉगिंग के लिए चेंज कर रही थी तो वो कहता है, मर गई क्या, एक घंटा हो गया। और उसे देख कहता है, तुमने मेकअप क्यों किया है? वो कहती है, मैं चेरी हूँ, मैं जहाँ भी जाऊँ मुझे टाइलर स्विफ्ट की तरह एकदम परफेक्ट दिखना पड़ता है। वो कहता है, ये क्या, हम जॉगिंग पे जा रहे हैं, हाइकिंग पे नहीं। वो कहती है, ये बॉटल है, मैं सिर्फ एवरेस्ट का मिनरल वाटर पीती हूँ। वो उसे एक घंटा जॉगिंग करने के लिए कहता है। गर्ल्स उन दोनों को देख हंस रही थी तो वो जल्दी से भागती है और फिर कहती है, मुझे इसे लेके नहीं आना चाहिए था, बार बार मेरे ही लगे जा रहा था, चलो अब तो मैं पीती हूँ। तभी सवे आकर पी लेता है और कहता है, एवरेस्ट का मिनरल वाटर अच्छा है, अब तुम पी लो। वो कहती है, तुम ही रखो। सर्वे वॉच में अपनी हार्ट बीट देखने लगा था तो वो कहती है, मेरे जैसी ब्यूटीफुल लड़की के साथ भागने से तुम्हारी हार्ट बीट फास्ट हो गई होगी, मैं समझ सकती हूँ। वो कहता है, तुम्हें देखने से हार्ट बीट स्लो हो गई, मुझे कोई फीलिंग नहीं आ रही। वो कहती है, ये खराब है, इसे मुझे दो, और छीनने लगती है। छीनते टाइम वो उसके क्लोज हो गई थी और एक दूसरे को देखने लगते हैं तो उसकी हार्ट बीट अचानक से बढ़ जाती है। वो सेल्फी लेने लगी थी तो वो उसे फोटो को सोशल मीडिया पर अपलोड करने से मना कर देता है। वो गुस्सा हो जाती है। तभी कोई उनकी फोटो खींच लेता है।
नेक्स्ट डे वो दोनों हौंसल जाने लगे थे, पर चेरी सिर्फ एक रात रुकने के लिए इतना सारा सामान ले आई थी कि बैठने तक की जगह कम पड़ गई। वो गुस्सा होता है क्योंकि उसने तो सिर्फ इम्पोर्टेंट चीज लाने को कहा था, पर वो सामान हटाने से मना कर देती है और कहती है, मैं तुम्हारी गोद में बैठूंगी, मैं बहुत हल्की फुल्की हूँ। और फिर उसकी गोद में बैठ जाती है। झटके लगने से चेरी का सिर और पिछवाड़ा दुखने लगा था, तो सर्वे कहता है, तुम्हें क्या लगता है मैं सही सलामत हूँ? झटके से उसका सिर उसके लिप्स पे लगता है और फिर ब्लड वो जल्दी से साफ करने लगती है, पर झटके से Kiss हो जाता है और दोनों हैरान। वो कहता है, मेरा ब्लड तुम्हारे लिप्स पे। वो सॉरी मांगती है तो वो स्माइल कर कहता है, तुम काफी भारी हो। वो गुस्से से उसका कॉलर पकड़ लेती है, पर झटके से शर्ट फट जाती है और फिर झटके से उसके सीने से लग गई थी। तो वो कहता है, ऐसे ही रहो वरना फिर मेरा मुंह तोड़ दोगी। चेरी अपने आप को छुड़ा रही थी पर वो स्माइल कर रहा था। ड्राइवर टॉयलेट चला गया था तो चेरी कहती है, शर्ट फाड़ने के लिए सॉरी और लिप्स को हर्ट करने के लिए भी सॉरी और उसके लिए भी। वो कहता है, तुम्हारे लिप्स सॉफ्ट थे तो मैंने तुम्हें माफ़ किया और बिल्कुल हनी जैसे स्वीट भी। ये स्वीट फर्स्ट Kiss अच्छी है। वो कहती है, ये तुम्हारी फर्स्ट Kiss है? वो कहता है, तुम्हारी भी फर्स्ट Kiss ही होगी, वरना तुम जैसी जंगली लड़की को कौन Kiss करना चाहेगा। वो कहती है, सॉरी बट मैं पहले ही फर्स्ट Kiss कर चुकी हूँ। वो कहता है, पेट का Kiss काउंट नहीं होगा। वो कहती है, जो भी हो, मैं उस एक्सीडेंटल Kiss को रियल Kiss काउंट नहीं करूंगी। मेरी फर्स्ट Kiss तो सिर्फ Prince के साथ होगी। वो उसके करीब हो कहता है, तो मैं Prince से पहले तुम्हारी Kiss चुरा लूंगा क्योंकि मैं Kiss चोर हूँ। वो गुस्सा करती है तो वो कहता है, अगर मेरा नाम लिया तो Kiss कर लूंगा। वो मुंह फेर के कहती है, गधे, आई हेट यू। हौंसल पहुंचकर वो उन लोगों को हौंसल ट्रेडिशन से ग्रीट करता है तो वो भी करती है। वहाँ पे रहने के लिए सिर्फ एक ही रूम था तो सर्वे कहता है, हम साथ ही रह लेंगे। वो कहती है, मैं और तुम साथ में, ये मेरा है तो तुम अपना सामान लेके बाहर निकलो। वो कहता है, चिंता मत करो, मैं तुम जैसे जंगली के साथ कुछ नहीं करने वाला। वो कहती है, क्यों, क्या कमी है मुझ में? सर्वे कहता है, क्योंकि तुम नॉनसेंस हो। वो शूटिंग के लिए आउटफिट चेंज करने जाती है। चेरी वहाँ के लोगों से बातचीत कर रही थी और सर्वे रिकॉर्डिंग करते हुए उसे देख स्माइल कर रहा था। जब वो डांस करती है तो वो बहुत खुश होता है। बच्चे उन दोनों को Kiss करने के लिए फोर्स कर रहे थे। रात में सर्वे के ना आने पे वो उसे ढूंढने लगती है और देखती है कि वो अंकल से कह रहा है, इसे आप रखिए, इसकी वजह से बहुत लोगों की जान गई है। पर अंकल ये उसे अपने पास रखने को कहते हैं। वो कहती है, कई लोगों की जान गई है, अब मैं क्या करूं, कहीं मैं इन लोगों के हाथों मारी ना जाऊं। देखें तो सर्वे बुरा लड़का नहीं है, पर उस बॉक्स में क्या था, कहीं वो चोर तो नहीं? मुझे बॉक्स के अंदर देखना ही होगा। वो भागकर आ जल्दी से सोने का नाटक करती है। सर्वे जैसे ही आकर वो बॉक्स अपने बैग में रखने लगता है तो वो उसे देखती है। फिर सर्वे ब्रश करता है और उसे भी ब्रश करने को कहता है। वो नहीं उठती तो कहता है, ठीक है, मैं तुम्हें ब्रश कर देता हूँ। वो भी अपने माउथ से। वो बार बार दूर होने लगती है और जानबूझ के बदबू छोड़ती है तो वो गुड नाइट कर सो जाता है। उसे सोता देख वो चुपके से वो बॉक्स खोलने की कोशिश करती है, पर नहीं खुलता। सर्वे उठकर पूछता है, तुम क्यों उठी हो? वो कहती है, मुझे भूख लग रही है। तो वो उसे कुछ खाने को लाकर देता है। वो कहती है, मैं क्यों खाऊं? पता नहीं ये टेस्टी है भी या नहीं। तो सर्वे खाकर देखता है। वो पूछती है, टेस्टी है? और एकदम झपट्टा मार खाती है। वो कहता है, बहुत गर्म है। तो वो थूक देती है। गरम गरम खाना सर्वे की आइस में चला गया था तो वो पानी उसके आइस पे लगाती हुई सॉरी मांगती है। दोनों एक दूसरे को देखने लगे थे। सर्वे उसे किस करने के लिए आगे बढ़ता है तो वो आइस बंद कर लेती है। वो कहता है, तुम्हारी गाल पे खाना लगा है, और उसे खुद अपने हाथों से खिलाने लगता है। नेक्स्ट डे ब्रेकफास्ट टाइम पे चेरी उससे पूछती है, तुम्हारी फैमिली कहाँ है? क्या तुम उनसे मिलने नहीं जाओगे? पर वो कहता है, जल्दी सामान पैक करो, नोट्स भी तो पूरे करने हैं। फिर वो दोनों आंटी अंकल को बाय कर चले जाते हैं। वो उसे खुद को खिलाने को कहता है। वो कहती है, तुम Prince की तरह एक्ट मत करो। वो कहता है, ठीक है तो अब मैं तुम्हारी गोद में बैठ के खाऊँगा। तो उसे खिलाना ही पड़ता है। और जैसे ही पानी पिलाने लगती है तो गिर जाता है। वो उसकी बोतल से पानी पीने लगा था तो वो छीनती है, पर किस हो जाता है और दोनों नर्वस। वहाँ पहुंचकर वो उसके घर जाने के बजाय नोट्स रेडी करने को कह रहा था तो वो गुस्सा होती है और फिर देखती है कोई उन पर नजर रख रहा है तो सर्वे को बताती है। सर्वे उसे जल्दी से अंदर ले जाता है। वो आदमी किसी को फोन करता है। फिर सर्वे उस बॉक्स को खोलता है और उसके अंदर किंग का क्राउन रखा था। इधर चेरी फ्रेंड से कहती है, अब तो मुझे हौसल के बारे में इतना पता है कि पॉलिटिशियन भी बन सकती हूँ। मैं क्या करूँ, वो पागल मुझे अपने साथ लॉक करके रखता है, ना ही मैं अपनी फैशन क्लास ले पा रही हूँ। तभी सर्वे का फोन आता है और कहता है, मेरे बास्केटबॉल मैच में जरूर आना, अगर नहीं आई तो पता है ना क्या होगा। वो कहती है, इसने मेरी लाइफ हेल बना दी है। फ्रेंड कहती है, मुझे तो तुमसे जेलसी हो रही है, इतना हॉट लड़का तुम्हारे पीछे पड़ा है, अगर ऐसा हॉट लड़का हेल में हो तो मैं वहाँ जाना पसंद करूंगी। पर चेरी जाने को मना करती है तो वो कहती है, सुना है वहाँ चीयर लीडर की भी जरूरत है। इधर बास्केटबॉल मैच होना था। सर्वे की अपोजिट टीम में फैशन डिपार्टमेंट का कर्टिस भी था और वो भी सर्वे की तरह बास्केटबॉल में अच्छा होता है। तभी वहाँ चेरी आती है, वो भी चीयर लीडिंग करने। सर्वे कहता है, क्या कर रही हो ये स्टूपिड सी ड्रेस पहन के? वो कहती है, ये मेरी लेटेस्ट डिजाइन की चेरी चेरी ड्रेस है, हम यहाँ तुम्हें चीयर अप करने आए हैं। वो कहता है, मत करो। ब्रायन कहता है, वो नर्वस है, डोंट वरी, तुम चीयर करो। तो वो चीयर अप करती है। तभी वहाँ कर्टिस आकर कहता है, चेरी तुम फैशन क्लास में नहीं आ रही, मुझे अपना नंबर दो, फेसबुक या इंस्टा।
गाइस अगर आप मुझे इंस्टा पे फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टा का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्रेंड कहती है, चेरी का ऑलरेडी बॉयफ्रेंड है। कर्टिस कहता है, पर तुमने तो कभी किसी को डेट नहीं किया। सर्वे आकर कहता है, ये मेरी गर्लफ्रेंड है। कर्टिस कहता है, चलो डील करते हैं, जो मैच में जीतेगा चेरी उसी की। हिम्मत है? वो कहता है, डर तो मेरी डिक्शनरी में है ही नहीं। वो कहती है, तुम पागल हो, मैं कोई चीज थोड़ी ना हूँ। वो कहता है, तुम नहीं हो तभी तो तुम मेरे लिए प्रीशियस हो, डरो मत जंगली। ब्रायन कहता है, अब आएगा मजा, सर्वे अपनी गर्ल को मत खोना। मैच स्टार्ट होता है पर सर्वे की टीम हार रही थी क्योंकि कर्टिस सर्वे को डिस्ट्रैक्ट कर रहा था और सर्वे टीम के साथ खेलने के बजाय कर्टिस की तरफ ध्यान दे रहा था। ऐसे तो वो हार जाते। तो वो मेकअप करती हुई कहती है, हारना मत सर्वे। इंटरवल में वो उसे आकर कहती है, तुम कैसे खेल रहे हो? सर्वे, बास्केटबॉल टीम में खेला जाता है, कर्टिस की जगह टीम पे ध्यान दो, स्ट्रेस से नहीं दिल से खेलो, समझे? अभी टीम को तुम्हारी जरूरत है। वो कहता है, चिल्लाना बंद करो जंगली। और फिर अपनी टीम से बात कर उसका थैंक्स करता है। फिर सर्वे टीम के साथ कोऑपरेट करके खेलता है। मैच खत्म होने वाला था और वो बॉल मारता है जो नेट में जाते ही गोल हो गया था और उसकी टीम जीत जाती है। चेरी बहुत खुश थी। कर्टिस आकर कहता है, तुम अच्छा खेले, चेरी वाली बात पे मैं तुम्हें ऐसे छेड़ रहा था। वो कहती है, तुमने मुझे यूज किया? सर्वे कहता है, और क्या, तुम जैसे जंगली पे कौन बैट लगाएगा, वो तुम्हारे पास नहीं आएगा। चेरी पूछती है, तुम्हें कैसे पता? वो कहता है, क्योंकि तुम मेरी गर्ल हो। वो हैरान थी और खुश भी। फिर वो उसे मैच में हेल्प करने के लिए थैंक यू करता है और कहता है, क्या तुम आज रात मेरे साथ डिनर पे चलोगी? वो कहती है, तुम मुझे इनवाइट कर रहे हो? कहाँ, किस टाइम? वो कहता है, मेरे घर पे आठ बजे मैं खाना बनाऊंगा। वो हाँ करती है और उस कहती है, तुम हंस क्यों रहे हो? वो कहता है, क्योंकि मैं खुश हूँ। तो वो भी हंस पड़ती है। डिनर करते टाइम भी वो स्माइल कर रहा था तो वो कारण पूछती है। वो कहता है, मैं तुमसे पहले भी मिल चुका हूँ, उस दिन मैं रॉन्ग बस पकड़ने की वजह से रास्ता भटक गया था और बहुत परेशान था, तभी तुम स्माइल करती हुई आई और मुझे हैंकी दिया। वो उससे पहुंचता है। वो कहती है, अच्छा है ना, मैंने बनाया है, इसे अभी बाय कर लो, जब मेरी ब्रांड फेमस हो जाएगी तो ये महंगा हो जाएगा। वो लेने से मना करता है तो वो कहती है, पर तुमने इसे ऑलरेडी गंदा कर दिया, तो उसे मजबूरन लेना पड़ता है। वो कहती है, तुमने ये अभी तक रख रखा है, मुझे तो याद ही नहीं रहा मैं तुमसे कब मिली थी। वो कहता है, क्योंकि तुम जंगली हो, किसे पता था तुम मुझे ऐसे मिलोगी। मैंने तुम्हें ढूंढने की कोशिश की पर तुम हमेशा क्लास स्किप करती थी और उसी की वजह से तुम मुझे मिल भी गई। और उसके क्लोज आकर कहता है, आई लाइक यू. वो कहती है, क्या कर रहे हो? वो कहता है, मैं तुम्हें लाइक करता हूँ, समझ नहीं आया क्या? क्या तुम मुझे लाइक करती हो? मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी? यस और नो? वो सोचने लगती है और जल्दी जल्दी में कहती है, यस यस यस, पर मैं अभी श्योर नहीं हूँ, तुम मुझसे पूछ रहे हो या फोर्स कर रहे हो? वो उसका हाथ अपने दिल पे रख कहता है, क्या तुम मेरी फास्ट हार्ट बीट को फील कर पा रही हो? अब दूसरा हाथ पकड़ो। वो कहती है, बस करो, और खाने लगती है।
फिर वो बर्तन मांज रहा था तो वो कहती है, मैं नहीं मांजूंगी, मेरे नेल्स खराब हो जाएंगे, तुमने मुझे फ्लिक क्यों नहीं किया? वो कहता है, क्योंकि तुमने मेरा पर्सपेक्टिव बदल दिया। पहले मैं हमेशा खुद के बारे में सोचता था, अपनी मर्जी करता था, पर सबसे इम्पोर्टेंट है दूसरों के लिए कुछ करना, जो मेरे साथ हों, जैसे तुम। मैंने ऐसा कभी नहीं किया। मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। तभी कोई गेट पर आ जाता है और चेरी पे गन तान देता है, और वो थे बॉडीगार्ड हॉन्जल की क्वीन के, यानी सर्वे की मॉम के। वो बिना बताए पैलेस से भागने के लिए मॉम से माफी मांगता है। मॉम से उसे पता चलता है कि किंग यानी उसके डैड की डेथ हो चुकी है। इनफैक्ट वो पहले से इसलिए भागा था क्योंकि किंग चाहते थे वो प्रिंसेस से शादी करे, पर वो बिना प्यार के शादी नहीं करना चाहता था। प्रिंसेस उसकी चाइल्डहुड फ्रेंड थी, इसलिए वो उसे इस वजह से लाइक नहीं कर पाया। इधर प्रिंसेस चेरी को ऊपर बैठने के लिए कहती है। चेरी माफी मांगती है तो वो कहती है, इट्स ओके, क्या तुम प्रिंस की काफी क्लोज हो? चेरी कहती है, नहीं बस कुछ टाइम से ही। वो कहती है, मैं उसे कई सालों से जानती हूँ, पर वो मुझे वैसे नहीं देखता जैसे तुम्हें देखता है। क्या तुम उसे लव करती हो? चेरी कुछ नहीं कहती तो वो कहती है, मैं प्रिंस को लव करती हूँ। चेरी कहती है, मैं प्रिंस को लव नहीं करती, मैं बस सर्वे को लव करती हूँ। इधर मॉम उसे कहती है, तुम्हें अब पैलेस में वापस आकर किंग बनना होगा। वो थोड़ा टाइम मांगता है ताकि चेरी की हॉन्जल डॉक्यूमेंट्री में हेल्प कर सके। तो मॉम चेरी को डॉक्यूमेंट्री के लिए बेस्ट विशेस देती हैं। प्रिंस के जाने की बात सुन चेरी सैड हो जाती है। वो उसे गले लगाता है तो वो कहती है, ऐसा मत करो प्रिंस। वो कहता है, मुझे ऐसे मत बुलाओ, मैं अब भी तुम्हारा सर्वे हूँ, मैं तुम्हें पकड़ना चाहता हूँ। वो कहती है, हाँ तुम पकड़ सकते हो। सर्वे कहता है, आई लव यू चेरी। फिर वो उसे बॉक्स के अंदर रखा किंग का क्राउन दिखाता है और कहता है, मैं ये वहाँ से ले आया था क्योंकि बहुत सारे लोग इसे पाने के लिए मारे गए थे। वो कहती है, तो तुम्हें अब वापस जाकर प्रिंसेस से शादी करनी होगी? मैं समझ सकती हूँ, जितना टाइम भी हम साथ में हैं खुशी से बिताएंगे। रात में वो उसके कपड़े पहन कहती है, तुम्हारे कपड़े मुझे अच्छे नहीं लग रहे। वो उसे अपनी गोद में गिरा लेता है और किस करने लगता है, पर रुक जाता है। वो कहती है, शर्मा क्यों रहे हो, हम कौन सा पहली बार कर रहे हैं। वो कहता है, रियल किस तो पहली बार है ना, तुमने मुझे अभी तक नहीं बताया तुम मेरे लिए क्या फील करती हो। वो कहती है, सेम वैसा ही जैसे तुम मेरे लिए फील करते हो। वो कहता है, अच्छा होगा अगर आज रात हम दोनों अच्छे बच्चों की तरह बने। वो कहती है, क्या कहा? वो कहता है, हाँ अच्छे बच्चों की तरह गुदगुदी और हाथ पकड़ के सोए। वो कहती है, तुम सच में अच्छे बच्चे हो, तुम सो नहीं रहे क्या? वो सोता है तो वो कहती है, हे इतना गरीब नहीं, अपना हाथ हटाओ प्रिंस, चुपचाप सो जाओ। क्वीन कहती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी के होते हुए प्रिंस और उस लड़की का लव इम्पॉसिबल है। नोट्स बनाने के लिए वो साथ में थे तो फ्रेंड खुश हो रही थी क्योंकि वो इतने सारे हॉट लड़कों के बीच में थी। तभी वहाँ प्रिंसेस आती है चेरी कहती है, ये होंसल की प्रिंसेस है और सर्वे की फियांसे भी। वो सब कहते हैं, प्रिंसेस फियांसे, तो क्या सर्वे प्रिंस है? वो उन सबको सच बताकर ये सीक्रेट रखने को कहते हैं। सब उसे प्रिंस की तरह ट्रीट करते हैं। तो वो कहता है, ऐसा मत करो, मैं अभी भी तुम्हारी तरह स्टूडेंट हूँ। और नोट्स बनाने लगते हैं। सर्वे चेरी की तरफ देख रहा था और प्रिंसेस उन दोनों की तरफ। फिर चेरी प्रिंसेस से पूछती है, तुम सर्वे को क्यों लाइक करती हो? वो कहती है, मैं उसे बचपन से लाइक करती हूँ, पर उसे मेरी केयर नहीं। मुझे उसका सब कुछ पसंद है, लुक, पर्सनैलिटी एकदम परफेक्ट। तुम्हें वो क्यों पसंद है? वो कहती है, मैं उसे इसलिए लाइक करती हूँ क्योंकि वो पागल है, पर काइंड भी। वो मुझे बहुत परेशान करता है, पर मेरी केयर भी करता है। वो हमेशा मुझे जंगली कहता है, पर मेरा साथ भी देता है। पर तुम चिंता मत करो, हम दोनों के बीच जो हुआ मैं उसे सपना समझ लूंगी। प्रिंसेस कहती है, शायद तुम उसे बहुत प्यार करती हो। सर्वे कंफ्यूज था कि वो ड्यूटी को चुने या लव को। तो ब्रायन कहता है, जो तुम्हारे लिए बेस्ट हो उसे चुनो, जैसे लव। नोट्स के लिए इंटरव्यू की जरूरत थी तो सर्वे इंटरव्यू देता है। वो चेरी को वहां से भेज देते हैं तो वो चली जाती है। सर्वे रेक्स को वीडियो का लास्ट क्लिप कट करके सेंड करने को कहता है। चेरी नोट्स प्रोफेसर को सबमिट कर देती है और पास होने की खुशखबरी सर्वे को सुनाती है। फिर वो उसका सारा सामान पैक देखती है। वो कहता है, अच्छा होगा हम साथ में रहें, तो चलो साथ में भाग चलते हैं, तुम चलोगी? वो कहती है, तुम पहले भी यहाँ पहले से भाग कर आए और अब फिर तुम हर चीज़ से नहीं भाग सकते, तुम्हें अपनी ड्यूटी से नहीं भागना चाहिए और मुझे अपने करियर पे फोकस करना है। आज मैं तुमसे लास्ट बार मिलने आई हूँ। और जाने लगती है। वो कहता है, तुमने अपना डिसीजन ले लिया, आइज बंद करो, तुम मुझे एयरपोर्ट जाते नहीं देख सकती हो ना, क्या मैं तुम्हें लास्ट पर किस कर सकता हूँ? और उसे किस करता है। दोनों रोते हुए गले लग जाते हैं। चेरी को सैड देख उसकी फ्रेंड उसे जबरदस्ती सर्वे के पास ले जाने लगती है और कहती है, हम एयरपोर्ट के लिए लेट नहीं होंगे क्योंकि मैं हूँ फास्ट एंड फ्यूरियस। सर्वे को सैड देख प्रिंसेस कहती है, चेरी तुम्हें बहुत लव करती है, उसने मुझे सिखाया कि जब तुम किसी को प्यार करो तो बस उसे खुश रखो, भले ही ये हार्ट ब्रेकिंग ही क्यों ना हो। वो तुम्हें सच में बहुत प्यार करती है क्योंकि वो चाहती है तुम अपनी ड्यूटी में बेस्ट दो। चेरी ने एयरपोर्ट जाने से मना कर दिया था क्योंकि वो उसे जाते हुए नहीं देख सकती थी। काफी दिन बीत जाते हैं, सर्वे की याद ना आए इसलिए चेरी खुद को बिजी रखती है। तभी कर्टिस आकर उसे रोज देने लगता है। वो मना करती है पर वो जबरदस्ती देने लगा था और कहता है, तुम बस ले लो और अपनी फ्रेंड को दे दो और कहना वो बहुत क्यूट है। उसकी फ्रेंड की तो मानो लॉटरी ही लग गई थी और एकदम रोज लेकर भाग लेती है। रेक्स चेरी को अपना लैपटॉप देता है जिसमें सर्वे कहता है, तुम मुझे मिस करोगी इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया, मैंने तुम्हें बहुत परेशान किया था, सॉरी कि मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर पाया, I love you, मैं तुम्हें ये हमेशा बताना चाहता था, I love you Cherry. वो रोने लगी थी तो वो उसे हैंकी देता है। चेरी सभी को गले लगा लेती है और फिर कहती है, मुझे लगा तुम नहीं आओगे। वो कहता है, मैंने कहा था मुझे हौसल में सब कुछ ठीक करने में टाइम लगेगा, बस अभी किंग बनना बाकी रह गया। वो पूछती है, तुम किंग क्यों नहीं बने? वो कहता है, किंग के पास उसकी क्वीन भी तो होनी चाहिए, तभी तो मैं वापस आया हूँ, क्या तुम मेरी क्वीन बनोगी? वो कहती है, प्रिंसेस और तुम्हारी मॉम का क्या? वो कहता है, वो मेरे डिसीजन को समझते हैं और मॉम को तुम पसंद आई, पर मैं तुम्हें फोर्स नहीं करूँगा। वो कहती है, मैं घर जाके सोचूं? वो कहता है, नहीं। चेरी क्या तुम मेरी क्वीन बनोगी? वो कहती है, अगर मैं हौंसल की क्वीन बनूं तो क्या फैशन डिजाइनर भी बन पाऊंगी? सभी कहता है, ये बात थी, ऑफ कोर्स। वो हाँ करती है। तो वो कहता है, तुम मेरे लिए सबसे प्रीशियस हो, थैंक यू माय क्वीन। और दोनों Kiss करते हैं और इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ड्रामा का एंड हो जाता है।